नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका आपके ही चैनल Crop Advisor पे। मैं आज आपको बताऊंगा भिंडी में में खरपतवार नियंत्रण के बारे में। भिंडी में दो पर, खरपतवार नियंत्रण के लिए दो प्रकार की दवाएं आती है। एक तो होता प्री इमरजेंस और पोस्ट इमरजेंस। प्री इमरजेंस वो दवाएं होती हैं वो दवाएं होती हैं जो खरपतवारों को उगने से रोकती हैं, और पोस्ट इमरजेंस वो हैं जो खरपतवार उग जाते हैं उसके बाद उन्हें नष्ट करती हैं। किसान भाइयों, बात कर लेते हैं प्री इमरजेंस की। तो इसमें क्या है कि भिंडी में खरपतवारों को उगने से रोकने के लिए जिस दवा का प्रयोग किया जाता है वो है pendimethalin तीस प्रतिशत ईसी। भिंडी की बिजाई के पश्चात जब हम उन पानी लगाएंगे तो pendimethalin तीस प्रतिशत ईसी का हम प्रयोग करना चाहिए। इसका प्रयोग कैसे करना है कि पाँच एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से भूमि पर इसका छिड़काव करना है और ऊपर से पानी लगा देना है ताकि इसकी परत बन सके। जैसे हमने मेड़ों पर भिंडी लगाई है तो लगभग आधी मेड़ों तक पानी चढ़ा देना चाहिए। ऊपर के भाग में एटम धीरे धीरे ये नमी सभी मिट्टी को कवर कर लेती है और इसकी अच्छी तरह परत बन जाती है। इससे क्या है, किसी प्रकार का खरपतवार नहीं उगेगा। किसान भाई, जो मोथा होता है उस पर pendimethalin काम नहीं करता है क्योंकि इसके ज, इसकी जो जड़ है उसमें सात गांठें पाई जाती हैं। ये उसे उन्हीं गांठों से दोबारा ये फूट जाता है, ग्रोथ करता है। लेकिन जो pendimethalin है वो बीज को उगने से ही रोकता है। लेकिन जो मोथा है इसकी पहले से नीचे गड़ जड़ में गांठ होती है, पहले ही ये उगा हुआ होता है। किसान भाई, अगर आप मेरे चैनल पर हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि मेरे द्वारा डाली गई वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। अब बात कर लेते हैं पोस्ट इमरजेंस की। खरपतवार उगने के बाद तीन से चार पत्तियों को हो जाएं। पोस्ट इमरजेंस दवाओं का प्रयोग हमें क्या है, पानी लगाने के पश्चात ही करना चाहिए। जब भूमि में उचित नमी हो तभी ही इन, इन दवाओं का प्रयोग करना चाहिए। तो पहली दवा है agil. ये चौड़ी पत्ती की फसलों में संकरी पत्ती के घास को नष्ट करने के लिए Adama India private limited company की जाती है, प्रयोग में लेते हैं। और एक है हिट्वीड, गोदरेज एग्रोवेट कंपनी की आती है। ये चौड़ी पत्ती की फसलों में चौड़ी पत्ती के खरपतवारों को नष्ट करने के लिए आती है। तो दोनों की डोज क्या लेनी है, agil की जो डोज है दो एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से और हिटवीड की पॉइंट सेवन एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से, पॉइंट सेवन एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से दोनों का घोल बनाकर इस खरपतवारों पर छिड़काव करें और ये चौड़ी पत्ती और संकरी पत्ती दोनों प्रकार के खरपतवार इसमें नियंत्रण हो जाएंगे। कैसी लगी वीडियो कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद किसान भाइयों।